नमस्कार साथियों, मैं उज्जवल त्रिपाठी आपका स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल पर। आज का वीडियो विषुवत रेखा या भूमध्य रेखा पर स्थित देश के बारे में है। तो हम लोग आज जानेंगे जो है विषुवत रेखा पर कितने देश स्थित हैं और कर्क रेखा पर कितने देश स्थित हैं और मकर रेखा पर कितने देश हैं। तो अभी तक हमारा यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आने वाले हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। और प्लेलिस्ट पर जाकर जो है हमारा जो है सभी वीडियो सब्जेक्ट वाइज देख सकते हैं और अच्छा लगे तो शेयर ज़रूर करिएगा। तो आइए वीडियो को शुरू किया जाए। जैसे यहाँ पे जो तीन लाइनें हैं, यहाँ पे तीन लाइनें दर्शाई गई है, तो यह जो है पृथ्वी के बीचों बीच वाला जो लाइन है यह जो है भूमध्य रेखा या इसी को जो है विषुवत रेखा कहते हैं। तो इसी पर जो है हम बताएंगे कि इस रेखा पर कितने देश स्थित हैं। हम आपको बता दें कि जो ये रेखा है यह जो है वास्तव में रेखा खींचा नहीं गया है पृथ्वी पर कि यह रेखा जो है कहीं जाकर हम देख लें कि कहाँ से खींचा गया है, तो नहीं, यह एक काल्पनिक रेखा है जिसको देखा नहीं जा सकता। यह जो है एक काल्पनिक ही है, ठीक है। तो इसके बारे में हम जानेंगे। तो बीच वाला रेखा जो है भूमध्य रेखा या जो है विषुवत रेखा इसी को बोला जाता है, और ऊपर का जो रेखा है वो कर्क रेखा है, और नीचे का जो रेखा ये वाला खींचा गया है वो जो है मकर रेखा है। तो हम आपको बता दें कि ये जो मकर रेखा है उस पर जो है पूछा जाए कि मकर रेखा विश्व के कितने देशों से होकर गुजरती है, तो मकर रेखा जो है दस देशों से होकर गुजरती है। और ये बीच बीच वाला हम आज इसके बारे में डिटेल में जानेंगे। तो अगर इसके बारे में पूछ दिया जाए कि विषुवत रेखा या भूमध्य रेखा पर कितने देश जो है हैं स्थित, तो इस पर जो है तेरह देश स्थित हैं। अगर आपसे पूछ दिया जाए कि कर्क रेखा विश्व के कितने देशों से होकर गुजरती है, तो कर्क रेखा जो है ऊपर वाला है, कर्क रेखा जो है सोलह देशों से होकर गुजरती है। तो इसका ट्रिक कैसे याद करने का ट्रिक है, तो मकर रेखा याद कर लीजिए कि दस है और इसमें तीन जोड़ेंगे तो भूमध्य रेखा हो जाएगा और उसमें तीन जोड़ेंगे तो कर्क रेखा हो जाएगा। दस तेरह सोलह, दस तीन तेरह, तेरह तीन सोलह, ठीक है, तीन तीन का गैप है। तो मकर रेखा दस देशों से होकर गुजरती है, कर्क रेखा जो है सोलह देशों से होकर गुजरती है, भूमध्य रेखा तेरह देशों से होकर गुजरती है।
तो यहाँ पे हम लोग जो है मैप से जानेंगे कि कौन सा जो है देश किस दिशा में है। पहले इसके बारे में हम कुछ देख लेते हैं कि कैसे जो है साउथ अमेरिका में कौन कौन सा देश है, अफ्रीका में कौन कौन सा देश है और एशिया में कौन कौन सा देश स्थित है विषुवत रेखा पर। तो यहाँ पे हम लोग देख सकते हैं कि भूमध्य रेखा पर स्थित देश जो है, अगर साउथ अमेरिका में पूछ दिया जाए कि साउथ अमेरिका में जो है कौन सा है, तो Ecuador, Colombia, Brazil, Ecuador, Colombia, Brazil. दो तीन बार अगर लगातार बोलेंगे तो याद भी हो जाएगा कि भूमध्य रेखा पर स्थित देश Ecuador, Colombia, Brazil, Ecuador, Colombia, Brazil, Ecuador, Colombia, Brazil, ये साउथ अमेरिका में है। और यहाँ पे जो है तीन जो है साउथ अमेरिका में है और तीन जो है एशिया में है और बाकी सब अफ्रीका में है। तो इसको बोलिए Sao Tome Principe, Gabon, Sao Tome Principe और गिब्बन जो है इसको एक ही में बोल सकते हैं। और इसको जो है अगर डीप में जो है नाम देखा जाए तो ऐसे है, साउथ में और प्रिंसेप है इसका। तो साउथ ओम प्रिंसेप और गिब्बन, साउथ ओम प्रिंसेप और गिब्बन, कांगो, कांगो गणराज्य, कांगो, कांगो गणराज्य, Uganda, Kenya, Somalia, Uganda, Kenya, Somalia. तो इसको ऐसे याद करने का ट्रिक है कि ये दोनों को एक साथ ले लीजिए और ये दोनों को एक साथ ले लीजिए और तीनों को एक साथ। तो अब बोलिए Sao Tome Principe Gabon, Sao Tome Principe Gabon. छठवां सातवां बोलिए कांगो कांगो गणराज्य, कांगो, कांगो गणराज्य, ये अफ्रीका में है। और ये जो है विषुवत रेखा पर स्थित देश हैं। और आठवां नौवां दसवां है Uganda, Kenya, Somalia, Uganda, Kenya, Somalia. अब एशिया में देख लीजिए, एशिया में कौन कौन से देश जो है विषुवत रेखा पर स्थित हैं। तो Maldives, Indonesia, Kiribati, Maldives, Indonesia, Kiribati, Maldives, Indonesia, Kiribati, ठीक है। अब मैप में देख लीजिए ये जो है देश कहाँ स्थित है। तो मैप में जो है पहला इक्वाडोर, कोलंबिया, ब्राज़ील बताए थे जो साउथ अमेरिका का है। तो इक्वाडोर, कोलंबिया, ब्राज़ील कहाँ है, थोड़ा जूम कर लेते हैं। ये साउथ अमेरिका है, ये पूरा क्षेत्र जो है साउथ अमेरिका है। तो इक्वाडोर जो है यहाँ पे देख लीजिए, यहाँ पे रुक जाइए एक मिनट, ये जो यहाँ जीरो अंश है यही जो है विषुवत रेखा यहाँ पे लिखा भी है, देख लीजिए विषुवत रेखा ये गया ऐसे, ठीक है। तो अब इसी में पूछ रहा है कि ये रेखा पर कौन कौन से देश स्थित हैं। तो हम आपको बता दें जूम करके देख सकते हैं कि यहाँ पे लिखा गया इक्वाडोर, फिर ये कोलंबिया, ठीक है, और ये जो है ब्राज़ील, इस लाइन से होकर गुजरा है और कोलंबिया की राजधानी यहाँ पे है। तो ये कोलंबिया का पूरा क्षेत्र है, तो इसीलिए ये भी लाइन पे है। तो ये लाइन हो गया साउथ अमेरिका का, तो इक्वाडोर है इसी पे, और कोलंबिया का क्षेत्र देख लीजिए यहाँ पे है, और ब्राज़ील का ये पूरा क्षेत्र है, ठीक है। तो इक्वाडोर पहला हो गया, ये दूसरा हो गया और ये तीसरा हो गया। तो साउथ अमेरिका का जो है Ecuador, Colombia, Brazil, Ecuador, Ecuador, Colombia, Brazil, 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 ठीक है। ये साउथ अमेरिका का तीन देश हो गया जो विषुवत रेखा पर स्थित है। अब आगे जो है देख लीजिए कि आगे जो है अफ्रीका में क्या है, अफ्रीका में कौन-कौन सा देश है। तो ये जो है पूरा क्षेत्र जो है अफ्रीका का है, और ये जो बीच से लाइन गया है यही जो है विषुवत रेखा या भूमध्य रेखा है। तो अगर, तो यही पूछ रहा है कि इस पे जो है कितने देश हैं, तो इसमें जो है सात देश हैं और एशिया में जो है तीन देश हैं, ठीक है। तो इसमें जो है देख लिया जाए कि कौन-कौन सा देश है। तो पहला है साउथ ओम प्रिंसेप। साउथ ओम प्रिंसेप जो है यहाँ पे लिखा भी गया है, देख लीजिए ये लाइन ऐसे गया है, ठीक। साउथ ओम प्रिंसेप और कांगो, कांगो गणराज्य, कांगो, कांगो गणराज्य। और यहाँ पे गिब्बन है, या जो है इसको गैबन भी कहा जाता है, ये गैबन है यहाँ पे। और कांगो है, कांगो गणराज्य है। और ये जो है युगांडा है, युगांडा की राजधानी यहाँ जो है कंपाला है, ठीक है। तो याद कर लीजिए कि जो है Sao Tome Principe Gabon, Sao Tome Principe Gabon, Congo, Congo गणराज्य, कांगो, कांगो गणराज्य, Uganda, Kenya, Somalia, Uganda, Kenya, Somalia, Uganda, Kenya, Somalia, ठीक है। याद हो जाएगा, दो तीन बार ऐसे ही बोलेंगे तो याद हो जाएगा। Sao Tome Principe Gabon, Sao Tome Principe Gabon, Sao Tome Principe, ये साउथ ओम प्रिंसेप है और ये गिब्बन है, और कांगो है, कांगो गणराज्य है, युगांडा है, केन्या है, सोमालिया है। सात हो गए। Sao Tome Principe, Gabon, Congo, Congo गणराज्य, कांगो, कांगो गणराज्य, युगांडा, केन्या, सोमालिया। ये देख लीजिए युगांडा यहाँ पे है, सॉरी, युगांडा यहाँ पे है, केन्या यहाँ पे है और सोमालिया यहाँ पे है। और यहाँ से रेखा गया है विषुवत रेखा, जो कि काल्पनिक रेखा है। और कांगो ये रहा, कांगो गणराज्य ये रहा और साउथ ओम प्रिंसेप गिब्बन ये रहा, ठीक है। Sao Tome Principe Gibbon, Congo, Congo गणराज्य, युगांडा, केन्या, सोमालिया। अब एशिया महाद्वीप में देख लेते हैं। एशिया महाद्वीप में तीन हैं, कौन कौन से हैं? तो मालदीव है, मालदीव, इंडोनेशिया और किरीबाती। मालदीव, हाँ यहाँ रहा, मालदीव का क्षेत्र है ये, और ये जो है विषुवत रेखा गया है। तो मालदीव, इंडोनेशिया, इंडोनेशिया का क्षेत्र यहाँ देख सकते हैं, और यहाँ कोने में है किरीबाती, यहाँ पे, ठीक है। तो बोलिए, मालदीव पहला हो गया, दूसरा है हो गया इंडोनेशिया और तीसरा हो गया किरीबाती। तो मालदीव, इंडोनेशिया, किरीबाती विषुवत रेखा पर स्थित देश एशिया में। तो Maldives, Indonesia, Maldives, Indonesia, Kiribati, Maldives, Indonesia, Kiribati, Maldives, Indonesia, Kiribati, ठीक है। ये विषुवत रेखा, मालदीव, इंडोनेशिया, किरीबाती। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं भूमध्य रेखा पर स्थित देश, पहला है इक्वाडोर, दूसरा है कोलंबिया, तीसरा है ब्राज़ील, चौथा है साओ टोमे प्रिंसिप और पांचवा है गिब्बन, छठवां है कांगो, कांगो गणराज्य सातवां, आठवां है युगांडा, नौवां है केन्या, दसवां सोमालिया, ग्यारहवां मालदीव, बारहवां इंडोनेशिया, तेरहवां किरीबाती। तो इक्वाडोर, कोलंबिया, ब्राज़ील ये साउथ अमेरिका में है। Ecuador, Colombia, Brazil South America में है। और Ecuador, Colombia, Brazil South America में है और मालदीव, इंडोनेशिया, किरीबाती एशिया में है। Ecuador, Colombia, Brazil South America, Sao Tome Principe, Gibbon, Congo, Congo गणराज्य, Uganda, Kenya, Somalia, Uganda, Kenya, Somalia ये अफ्रीका में है। और एशिया में जो है मालदीव, इंडोनेशिया, किरीबाती, एशिया में Maldives, Indonesia, Kiribati, Maldives, Indonesia, Kiribati. Revision कर लिया जाए।
कि ये जो है पृथ्वी है और पृथ्वी पर बीचों बीच रेखा जो पृथ्वी को बांटती है, यह एक काल्पनिक रेखा है और इस पर जो है कितने देश स्थित हैं? तो इस पर तेरह देश स्थित हैं। इस पर जो है तेरह देश स्थित हैं और ये जो कर्क रेखा है, इस पर कितने देश स्थित हैं? तो इस पर सोलह हैं, तेरह में तीन जोड़ दिए, सोलह हो गया। और इस पे जो है मकर रेखा पर जो है कितने देश हैं? तो दस देश हैं। तो मकर रेखा पर दस, भूमध्य रेखा पर तेरह और जो है कर्क रेखा पर सोलह देश हैं। ठीक है तो आज का वीडियो कैसा लगा फीडबैक ज़रूर दीजिएगा और दो तीन बार ऐसे बोलेंगे तो आपको याद भी हो जाएगा। भूमध्य रेखा पर स्थित देश Ecuador, Colombia, Brazil, Ecuador, Colombia, Brazil, Ecuador, Colombia, Brazil, ऐसे बोलेंगे तो याद भी हो जाएगा। और दो दो पार्ट में, जैसे Sao Tome Principe Gabon, Sao Tome Principe Gabon, Congo Congo गणराज्य, कांगो कांगो गणराज्य, और यहाँ पे जो है Uganda, Kenya, Somalia, Uganda, Kenya, Somalia, Uganda, Kenya, Somalia. और एशिया वाला जो है अलग बोलिएगा, Maldives, Indonesia, Kiribati, Maldives, Indonesia, Kiribati. तो याद हो जाएगा, दो तीन बार ऐसे रिवीजन कर लेंगे, वीडियो को दो तीन बार देख लेंगे तो याद हो जाएगा। तो आज का वीडियो भूमध्य रेखा पर था, स्थित देश के बारे में। और अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और वीडियो जो है <clears throat> प्लेलिस्ट पर बना दिया गया है, सभी वीडियो को सब्जेक्ट वाइज कर दिया गया है, आप जाकर वहाँ देख सकते हैं। और अच्छा लगे वीडियो तो शेयर ज़रूर करिएगा। धन्यवाद।